हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम World geography के गोल में हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में अध्ययन करेंगे मैप के माध्यम से, और साथ ही साथ हम इसमें प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन का भी लास्ट में अध्ययन करेंगे। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। पृथ्वी की आंतरिक संरचना। पृथ्वी की आंतरिक संरचना का सही रूप से पता लग पाना अभी पूर्ण रूप से संभव नहीं हो पाया है और वैज्ञानिक के बीच में अभी भी इस संबंध में मतभेद हैं। फिर भी तापमान, दबाव, घनत्व और तरंगों पर आधारित प्रमाण को एकत्रित करके पृथ्वी की आंतरिक संरचना जानकारी प्राप्त किया जाता है। देखिए, पृथ्वी की आंतरिक संरचना के दो स्रोत हैं। पृथ्वी की आंतरिक संरचना के जानने के दो स्रोत हैं, जिसमें पहला है प्रत्यक्ष स्रोत और दूसरा है अप्रत्यक्ष स्रोत। प्रत्यक्ष स्रोत के अंतर्गत हैं ज्वालामुखी उद्गार, भूकंपीय तरंग, इसके माध्यम से पृथ्वी की आंतरिक संरचना का पता लगाया जाता है। उसके बाद है अप्रत्यक्ष स्रोत के अंतर्गत हैं तापमान, घनत्व, दबाव, इसके माध्यम से पृथ्वी की आंतरिक संरचना का स्रोत को जानने का कोशिश करते हैं। पृथ्वी के अंदर प्रति 32 मीटर की गहराई पर जाने पर एक अंश सेल्सियस तापमान बढ़ जाता है। देखिए, जब हम पृथ्वी के अंतर्गत प्रत्येक 32 मीटर की खुदाई अगर करेंगे तो प्रत्येक 32 मीटर पर जाने पर एक अंश सेल्सियस तापमान बढ़ जाएगा। यह पॉइंट को आपको याद में रखना है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न कई बार पूछे जा चुके हैं। यह है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। इस हमने जो पूरा पृथ्वी है उसमें से कुछ हिस्से ऊपरी भूप्रपटी से और निचली कोर से पूरा एक टुकड़ा काट कर यहाँ रख लिए हैं। अब हम इसी का अध्ययन करेंगे। देखिए, ऊपरी परत को भूप्रपटी कहते हैं, उसके बाद बीच वाले भाग को mantle कहते हैं, उसके बाद सबसे नीचे वाले भाग को कोर कहते हैं या क्रोड कहते हैं, है ना। अब हम सभी का एक एक करके हम पृथ्वी के आंतरिक संरचना का अध्ययन करेंगे। तो पहला है भूप्रपटी। भूप्रपटी को crust कहते हैं इंग्लिश में। यह पृथ्वी के सबसे भूप्रपटी कहते हैं। भूप्रपटी पृथ्वी महाद्वीप व महासागर के नीचे अलग-अलग होती हैं।
जो भूपर्पटी की मोटाई है वह महाद्वीपों पर अलग होगा और महासागर पर इसकी मोटाई अलग होगा। देखिए महासागर के नीचे भूपर्पटी की औसत मोटाई की बात करें तो वह पाँच किलोमीटर होगा और वह महासागर पर यह पाँच किलोमीटर होगा, जबकि यह महाद्वीपों पर इसकी मोटाई है वह तीस किलोमीटर तक होता है। इसकी औसत मोटाई महासागर पर पाँच किलोमीटर और महाद्वीपों पर इसकी औसत मोटाई तीस किलोमीटर होता है। भूपर्पटी के निर्माण सिलिका और एल्यूमिनियम से हुआ है। यह भूपर्पटी है इतने भाग, इसका निर्माण सिलिका तथा एल्यूमिनियम से मिलकर हुआ है, इसलिए इस परत को sial भी कहा जाता है। यहाँ से sial कहा जाता है। इसको याद रखने का ट्रिक है S I A L, S I से sial याद रखना, उसके बाद ए एल से सिलिका याद रखना। आगे बढ़ते हैं, फिर है भूपर्पटी के जो crust भाग का औसत घनत्व है वह दो पॉइंट सात ग्राम सेंटीमीटर है। जो crust का औसत घनत्व दो पॉइंट सात है। इस परत को लिथोस्फीयर भी कहा जाता है। जो भूपर्पटी के भाग को लिथोस्फीयर भी कहा जाता है। यह महत्वपूर्ण है, इसको ध्यान में रखना है। फिर अगला है mantle, दूसरा है mantle. Crust के निचले भाग को mantle कहा जाता है। जो भूपर्पटी को हम crust कहते हैं और crust के निचले वाले भाग, ये वाले हिस्से को mantle कहा जाता है। इसके सीमा यहाँ से भूपर्पटी crust से यहाँ ऊपरी कोर तक हैं। पृथ्वी का आयतन का तिरासी प्रतिशत तथा द्रव्यमान का सड़सठ प्रतिशत भाग ही mantle है। जो पृथ्वी का आयतन है उसका तिरासी प्रतिशत तथा द्रव्यमान का सड़सठ प्रतिशत भाग mantle में आता है। Mantle का निर्माण सिलिका और मैग्नीशियम से हुआ है, इसलिए इस परत को सी, सीमा परत कहा जाता है। जो यह mantle का निर्माण है वह सिलिका तथा मैग्नीशियम से हुआ है। यहाँ तक mantle है, इसका निर्माण सिलिका तथा मैग्नीशियम से हुआ है। इसको हम याद कैसे रख सकते हैं? एस आई, एस आई से सिलिका तथा एम ए से मैग्नीशियम। इस प्रकार आप इसको एस आई ए एम से याद रख सकते हो। इस परत पर ज्वालामुखी विस्फोट के समय लावा और गैस और राख बाहर आती हैं। Mantle से ही जब ज्वालामुखी उद्गार होता है तो यहीं से लावा बाहर निकलता है। जो पृथ्वी की ऊपरी सतह पर लावा गैस इसी परत से बाहर निकलता है। कौन से परत से? वह है mantle से ज्वालामुखी का लावा गैस, राख इसी परत से जब ज्वालामुखी उद्गार होता है तो इसी परत से यह निकलता है, फिर भूपर्पटी के ऊपरी सीमा पर जाकर यह जम जाते हैं। जो यह mantle की ऊंचाई है, इसकी कुल ऊंचाई है वह है उनतीस सौ किलोमीटर, उनतीस सौ किलोमीटर इसकी मोटाई है। इस क्षेत्र में बेसाल्ट पत्थरों के समूह से बना है। जो यह mantle है यह बेसाल्ट, बेसाल्ट पत्थरों के समूह से mantle का निर्माण हुआ है। यह आपको ध्यान में रखना है। अगला है, इसका औसत घनत्व वह तीन पॉइंट पाँच से पाँच पॉइंट पाँच है। तीन, इसका औसत घनत्व है तीन पॉइंट पाँच से पाँच पॉइंट पाँच है ग्राम है। इसको आपको याद में रखना है, यहाँ से प्रश्न कई बार बन चुका है। इस भाग को पायरोस्फीयर भी कहा जाता है। जो mantle वाले यह भाग को पायरोस्फीयर भी कहा जाता है। यह भाग को पायरोस्फीयर भी कहा जाता है। आपको यह रखना है। फिर अगला है क्रोड कोर। यह पृथ्वी की सबसे भीतरी या केंद्रीय भाग है। जो क्रोड है यह पृथ्वी की सबसे भीतरी या केंद्रीय भाग है। जो पृथ्वी का केंद्र है वह भाग को हम क्रोड या कोर, इंग्लिश में कोर कहते हैं। इसका निर्माण मुख्य रूप से निकिल और लोहा से हुआ है, इस कारण इस परत को nife कहते हैं। इसका निर्माण निकिल और लोहे से हुआ है, इस कारण इसका निर्माण, इसका निर्माण है वह निकिल और लोहे से हुआ है, इस कारण इस परत को nife कहते हैं। N I F E nife, N I से निकिल याद रखना, एफ ई से लोहा को याद रखना। का औसत घनत्व है वह ग्यारह से तेरह ग्राम सेंटीमीटर तक होती है। जो nife की परत है इसका औसत घनत्व ग्यारह से तेरह सेंटीग्राम होती है। इस परत को बेरी, इस परत को बेरी स्पीयर भी कहा जाता है। जो nife को, जो nife जो निचली परत है इसको बेरी स्पीयर कहा जाता है। इस परत को बेरी स्पीयर भी कहा जाता है। यह पृथ्वी की कुल आयतन का सोलह प्रतिशत भाग घेरे हुए हैं। जो पृथ्वी का कुल आयतन में यह सोलह प्रतिशत भाग यह जो क्रोड हैं वह घेरे हुए हैं। कुल आयतन का, पृथ्वी का कुल आयतन का सोलह प्रतिशत भाग यह कोर है वह घेरे हुए हैं। उसके बाद है जो भूपर्पटी और कोर के बीच कुछ लाइन पाए जाते हैं जिसमें विभिन्न विद्वानों ने अलग-अलग नाम दिए हैं।
जैसे ऊपरी crust और ये ऊपरी crust हैं और निचली crust, ऊपरी crust और निचली crust के बीच में के भाग में एक लाइन पाया जाता है, उसको कहते हैं कोनाडा की असंबद्धता, कोनाडा डिसकंटिन्यूटी लाइन, कोनाडा की असंबद्धता रेखा इसको कहते हैं। यह प्रत्येक एग्जाम में के लिए यह महत्वपूर्ण है, यहाँ से प्रश्न बनाकर पूछे जाते हैं। उसके बाद है crust और mantle. crust और mantle के बीच मिलाने वाली रेखा को कहते हैं मोहों की असंबद्धता। मोहों की असंबद्धता crust और mantle के मिलाने वाली रेखा को कहते हैं। उसके बाद ऊपरी mantle और निचली mantle, ये ऊपरी mantle है और निचली mantle है। ऊपरी mantle और निचली mantle के बीच की भाग को रेवटी की असंबद्धता कहते हैं, इसको रेवटी की असंबद्धता कहते हैं। उसके बाद mantle और कोर, mantle और कोर के बीच की भाग को यह रेखा को गुटेनबर्ग की असंबद्धता कहते हैं। इसको गुटेनबर्ग ने खोजा था, इस कारण इसको गुटेनबर्ग की असंबद्धता कहते हैं। उसके बाद है निचली कोर, ऊपरी, ऊपरी कोर और निचली कोर, ऊपरी कोर और निचली कोर के बीच की भाग को कहते हैं लेहमैन की असंबद्धता, लेहमैन की असंबद्धता कहते हैं। मैप के माध्यम से यदि आप मैप को एक से दो बार बनाएंगे और इसको यहाँ दर्शाएंगे तो आपको ऑटोमेटिक यह याद आ जाएगा। उसी का डिटेल यहाँ दिया गए हैं। देखिए, ऊपरी crust और निचले crust के बीच की सीमा को कोनाडा की असंबद्धता कहते हैं और crust के बीच की सीमा क्षेत्र को मोहों के असंबद्धता कहते हैं। ऊपरी mantle और निचली mantle के बीच की सीमा को रेवटी के असंबद्धता कहते हैं। उसी प्रकार mantle और कोर के बीच की सीमा को गुटेनबर्ग की असंबद्धता कहते हैं और ऊपरी क्रोड और निचली क्रोड के बीच की सीमा को लेहमैन की असंबद्धता कहते हैं। एडवर्ड स्वेस ने ही पृथ्वी की आंतरिक संरचना को रासायनिक संरचना के आधार पर पृथ्वी की परतों को तीन भागों में बांटा है, sial, सीमा और nife. यह इसको किसने बांटा है? वह एडवर्ड स्वेस महोदय ने इसको तीन भागों में बांटा गया है, sial, सीमा और nife. इसको याद रखना। अब हम प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन का अध्ययन कर लेते हैं। sial, सीमा और nife के रूप में भूगर्भ का विभाजन किसके द्वारा किया गया है? तो sial, सीमा और nife के भूगर्भ का विभाजन स्वेस महोदय के द्वारा किया गया है।
अगला प्रश्न है, पृथ्वी के धरातल से केंद्र की ओर निम्नलिखित का सही क्रम क्या होगा? जो पृथ्वी के धरातल से केंद्र की ओर क्रम को आपको बताना है। उसके बाद सीमा, फिर nife, sial sima nife. पृथ्वी के किस भाग में निकिल और लोहा की प्रधानता है? तो पृथ्वी के nife वाले भाग में लोहा और निकिल की प्रधानता है। धरातल से भूगर्भ की ओर जाने पर गहराई के साथ साथ तापमान वृद्धि की दर क्या है? जो हम धरातल से भूगर्भ के अंदर जब जाते हैं तो उसका तापमान कितना वृद्धि होती है यह पूछा गया है। तो वह प्रत्येक एक डिग्री सेल्सियस बत्तीस मीटर जाने पर प्रत्येक एक डिग्री सेल्सियस तापमान है वह बढ़ जाता है। अगला है, निम्न में से किसको व्हाइट ऑफ the earth कहा जाता है? तो mantle को व्हाइट ऑफ the earth कहा जाता है। अगला है, मोह असंबद्धता स्थित है। तो मोह असंबद्धता स्थित है वह crust और mantle के बीच मोह की असंबद्धता स्थित है। उसके बाद है गुटेनबर्ग। गुटेनबर्ग की असंबद्धता स्थित है वह बीच गुटेनबर्ग की असंबद्धता स्थित है। mantle में निम्नलिखित में से किन तत्वों की प्रधानता होती है? तो mantle में सिलिका तथा मैग्नीशियम की प्रधानता होती है। इसको ट्रिक याद किए थे, S I plus A M M A, S I plus M A. अगला है, पृथ्वी ग्रह की संरचना में mantle के नीचे क्रोड निम्नलिखित में से किस एक से बना है? तो यह लोहा से बना है। अगला है, पृथ्वी की संरचना में mantle के नीचे क्रोड निम्नलिखित में से किस एक से बना है? तो यह लौह से बना है। अगला है, पृथ्वी के भू पृथ्वी के भूपर्पटी में कौन सा तत्व प्रचुर मात्रा में पाया जाता है? पृथ्वी के भूपर्पटी में प्रचुर मात्रा में एल्यूमिनियम पाया जाता है। यहाँ हमने पृथ्वी की आंतरिक संरचना को देखा और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चन का डिटेल में अध्ययन किए हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.